हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? अगर आपको ये वीडियो English में देखना है तो नीचे जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है, उसे क्लिक कीजिए और मटेरियल की जानकारी भी वहां आप देख सकते हैं। आज हम बनाने वाले हैं एक Mithila Painting या Madhubani Painting। उसके लिए मैंने लिया है Handmade Paper। मैं sketch करने वाली हूँ एक Nib से। ये Nib एक Nib Holder में है जिसको calligraphy के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। और उसको मैं क्या करने वाली हूँ, एक black acrylic paint का मैंने घोल तैयार किया है, उसमें डिप करके उसको डुबा कर थोड़ा सा आपको शेक करना है ताकि एक्स्ट्रा पेंट निकल जाए और उसी से हम sketch करने वाले हैं। तो हम सबसे पहले sketch करेंगे बॉर्डर से। बॉर्डर के लिए मैंने एक उंगली के नाप का अंदाज़ा ले लिया है और वैसे ही मैं sketch करूँगी। ये चूँकि ऑथेंटिक वे है बनाने का, चूँकि जैसे वहाँ Mithila में बनाया जाता है वैसे बनाएंगे हम ये, इसीलिए हम इसमें कोई स्केल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। प्लीज़ आप लोगों से भी ये गुजारिश है कि स्केल का इस्तेमाल नहीं कीजिए, क्योंकि वो करना थोड़ा गलत हो जाता है। चूँकि ये folk art है और इसको हम अच्छे से सीखेंगे, ढंग से सीखेंगे, सही तरीके से सीखेंगे आज, तो इसीलिए हम इसको सही तरीके से भी करेंगे। तो इसमें थोड़ी सी परेशानी आपको हो सकती है क्योंकि ये थोड़ा, अम, दिक्कत दे सकता है, आपको सीधी लाइन नहीं आएगी, पर आपको कुछ घबराने की बात नहीं है। ये बिल्कुल भी आप अगर, अ, Mithila कलाकारों की, अ, आर्टवर्क्स देखेंगे, पेंटिंग्स देखेंगे, तो उसमें देखेंगे कि काफ़ी जगह उन लोगों की, अ, लाइनें स्ट्रेट नहीं हैं या फिर, अ, बिल्कुल सीधी नहीं है, और वही सही तरीका है क्योंकि पहले ज़माने में लोग सिर्फ माचिस की तीली से या फिर एक, अ, बांस की, अ, का स्पेशल पेन बना के या कुछ, या उसको छील कर ऐसे शार्प करके उससे बनाया करते थे। तो, अ, ये जाहिर सी बात है कि उनकी लाइनें ऐसे टेढ़ी मेढ़ी सी आएंगी, पर वही एक्चुअली Mithila को और Madhubani Painting को एक अलग सी सुंदरता देता है, वही उसका सही तरीका है करने का। तो आप जितना हो सके कम से कम स्केल का इस्तेमाल कीजिए और, अ, और इसको चाहें तो थोड़ा प्रैक्टिस कर लें पहले, अ, एक रफ पेपर में, और फिर आप अपने फाइनल पेंटिंग के लिए ऐसे बिना स्केल से कर सकते हैं। तो आप जैसा देख रहे हैं, हम ऐसे बॉर्डर बनाने वाले हैं। हम चारों तरफ ऐसे लाइन देंगे यहाँ से वहाँ तक। तो एक उंगली से हमने निशान बना लिया है पेपर पे, उंगली से मेजर करके, और उसको हम सीधा जितना हो सके हमसे करेंगे और उसके बाद एक डबल लाइन उसके ऊपर दोहराएंगे। तो ऐसा हम चारों तरफ करने वाले हैं और पूरी तरफ से करेंगे। हम थोड़ा सा उसको सूखने देंगे उधर, इसलिए मैंने आधा ही लाइन करके छोड़ दिया है उधर। थोड़ा उस साइड मेरा अभी, क्योंकि ये एक्रेलिक पेंट है पर जल्दी ही सूख जाएगा, तो हम थोड़ा उसको सूखने देंगे। मैं देखती हूँ एक मिनट, थोड़ा सा और टाइम लगेगा सूखने के लिए। मैं थोड़ा सा हैंड को लिफ्ट करके यहाँ पे बनाना पड़ेगा, क्योंकि ये पेंट अभी भी बहुत अच्छी तरीके से सूखा नहीं था। तो ऐसे हमने एक चारों तरफ, दो, दो तरफ अभी किया है और चारों तरफ हमें ऐसे ही करना है। तो जैसा आप देख रहे हैं अभी मैं, अ, डबल लाइन बना रही हूँ जो लाइन हमने अभी खींची उसकी तरफ, और ऊपर भी हम वैसे ही करेंगे। तो वैसे ही हल्का अंदाजे से धीरे धीरे अगर आप धीमी गति से इसको पेशेंस के साथ करेंगे तो आराम से बनेगा ये, कोई बहुत बड़ी बात नहीं। और आप जैसे देख सकते हैं मेरी भी लाइन कोई बहुत ज़्यादा सीधी नहीं है, पर अंत में वही सुंदर दिखने वाला है। बहुत ज़्यादा सीधी लाइन अगर आप खींच देते हैं तो वो थोड़ा आर्टिफिशियल लगने लगता है, उसका लुक जो आता है ना वो आर्टिफिशियल आता है। अब यहाँ पे गौर करने की बात है कि जो नीचे वाली लाइन मैंने खींची थी उसमें मैं तीन लाइन खींच रही हूँ, यही हम चारों तरफ करेंगे और यही हमारा सिंपल सा एक बॉर्डर आज के लिए तैयार हो जाएगा। अब हम पेंटिंग पे फोकस करेंगे। आपको मैं दिखाती हूँ बहुत आसानी से आप कैसे इस चीज़ को sketch कर सकते हैं। तो आपको सिर्फ एक सी लिखना है, जो लेटर सी English का है वो सी लिखना है आपको पेपर पे, और वैसे ही एक छोटा सी लिखना है। उसके बाद हम उस दोनों तरफ से उस सी को एक बड़ा कर्व बनाते हुए एक फेस का आकार देंगे, एक एनिमल के फेस का आकार देंगे, एक जानवर के फेस का आकार देंगे। चूँकि आज हम एक गाय की पेंटिंग बनाने जा रहे हैं Madhubani Painting में, तो इसीलिए एक फेस पहले हमने ड्रॉ किया एक एनिमल का, एक जानवर का, तो ऐसे ही बनता है। और हम उसको डबल लाइन कर रहे हैं अभी। और जैसा आपने देखा आपको दो सी करना है, छोटी और बड़ी, और उसको पीछे से एक बड़े कर्व से ज्वाइन कर देना है। अब बॉडी की तरफ बढ़ेंगे। आराम से आपको एक रैंडम सा लाइन जिगजैग सा करते हुए घुमा कर नीचे लाना है, आपको नीचे की ओर लाना है। अब नीचे हमको पैर बनाने हैं उनके, तो गाय जो हम बना रहे हैं उसके पैर बनाएंगे हम नीचे। तो उसके लिए हम पहले डबल लाइन कर लेते हैं ताकि हमें अंदाज़ा मिलेगा। और डबल लाइन ख़त्म करते ही मैं क्या करूँगी, पेंटिंग को थोड़ा घुमा दूँगी। तो वहाँ नीचे मैंने एक हल्का सा टेढ़ा लाइन खींचा है उसके पैर के आकार के लिए, और उसी के पैरेलल हम ये दो डबल लाइन खींच के ऊपर एक हल्का सा कर्व देंगे ताकि वो लगे पैर का हिस्सा रहे। दूसरे पैर के लिए भी मैंने कुछ वैसा ही किया है, सिर्फ उन दोनों में यही अंतर है कि मैंने पहला वाला जो पैर बनाया था वो सीधा लगभग बनाया था और ये हल्का सा मुड़ा हुआ है, तो वो हल्का सा एंगल आपको बनाना है। और जैसे आप देख रहे हो मैं हमेशा एक उंगली से थोड़ा मेजर कर लेती हूँ, थोड़ा नाप लेती हूँ कि कितना मोटा है मेरा। तो वैसे ही आप हल्का हल्का उंगली से अगर नापते हुए चलेंगे तो आपको एक अंदाज़ा मिलेगा कि कैसे करना है। अब हम थोड़ा पैर उधर सूखने देते हैं और इधर गर्दन पे थोड़ा काम करते हैं। तो गर्दन के पास हम थोड़ा सा एक डिज़ाइन बनाएंगे। जो गाय का हमने फेस बनाया था उसके पास में हम एक हल्का सा डिज़ाइन बनाएंगे। जो कि Mithila Art है, Madhubani Art है, तो इसमें काफ़ी ज्योमेट्रिक पैटर्न का यूज़ होता है, काफ़ी ऐसे डिज़ाइंस आपको देखने को मिलेंगे। तो वो हम थोड़ा सा यहाँ पे उस पर काम कर लेते हैं। तब तक हमारा पैर के पास वाला पेंट सूख जाएगा और फिर हम वापस वहाँ जाएंगे। तो ऐसे मैंने एक आपने देखा तो त्रिकोण का डिज़ाइन बनाया, यहाँ गोल गोल एक छोटा सा पैटर्न क्रिएट किया जो कि बहुत ही सुंदर दिखता है जब आप उसको पेंटिंग करेंगे। अब वहीं जहाँ पे मेरा ख़त्म हो रहा है डिज़ाइन, वहाँ पे मैं एक पैर बना रही हूँ उसका। तो ये भी एक करने का आइडिया था कि ये डिज़ाइन बनाने से मुझे थोड़ा अंदाज़ा मिल गया वहाँ पे कि कहाँ मुझे पैर बनाना है। और वैसे ही हम उसके जो बॉडी है उसको कंप्लीट करने के लिए कर्व से ख़त्म करेंगे और जैसा मैं आपको दिखा रही हूँ वैसे डिज़ाइन बनाएंगे। तो इस तरह से हमारा बॉडी ख़त्म हो चुका है उसका बनाना और बचता है एक पैर जो हम सामने की ओर देंगे और वैसे ही हम उंगली से मेजर करके एक एक डेढ़ उंगली के करीब जगह छोड़ के एक पैर बनाएंगे और जो हल्का सा मुड़ा हुआ दिखाएंगे उसको। बाकी पैर थोड़े स्ट्रेट हैं, एक पीछे का भी हमने मुड़ा हुआ रखा था और यहाँ भी सामने भी हम एक मुड़ा हुआ रखेंगे। तो ये हमारा आकार तैयार हो गया है। अब उस पे हम एक पूंछ बनाएंगे क्योंकि ये गाय है, पूंछ होगी उसकी, तो हम एक पूंछ का आकार बनाएंगे इधर और उसके डबल लाइन फिर से करेंगे जैसे हमने बाकी बॉडी के लिए किया है। तो ये हमारा हो गया पूंछ तैयार। उसमें हम झट से वो black कलर जो हम ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं उसको भर देंगे और उसके बाद मैं जो है पूंछ के अंदर थोड़ा सा डिज़ाइन बना रही हूँ और फिर अब फोकस रहेगा हमारी आंखों पे। आंखों पे हमें खास करके ध्यान देना है, वो बड़ी और बोल्ड होनी चाहिए क्योंकि आंखें बहुत ज़रूरी होती हैं। कोई भी चित्र आप बना रहे हो तो आंखें सुंदर होनी चाहिए या कोई भी फ़ोटो आपने देखा होगा तो आंखों पे खास कर ध्यान देना चाहिए। तो Mithila आर्ट में थोड़ी बड़ी और बोल्ड आंखें बनाते हैं। ये हम उसकी सींग बना रहे हैं। ये हमारी सींग बन गई गाय की, छोटी सी, और छोटा सा एक कान बना दिया हमने। और इस तरफ भी हम वही रिपीट करेंगे। तो जैसा आप देख सकते हैं वैसा ही हम करेंगे और ये हमारा लगभग बाहर का चित्र तैयार हो गया। अब हम अंदर थोड़ा डेकोरेशन करेंगे इसका। तो अंदर की तरफ मैं एक पैटर्न क्रिएट कर रही हूँ, जैसा नीचे मैंने थोड़ा त्रिकोण पैटर्न किया था, थोड़ा ज्योमेट्रिक पैटर्न, ऊपर मैं थोड़े सेमी सर्कल्स बना रही हूँ, वो भी एक ज्योमेट्रिक पैटर्न है। तो आप काफ़ी जब पेंटिंग्स गौर करेंगे Mithila Painting में तो ये आप देखेंगे कि काफ़ी ज्योमेट्रिक पैटर्न्स का यूज़ होता है। तो इसी तरह से आपने पीछे भी, इनके पीछे की तरफ भी मैंने एक हल्का सा फूल जैसा डिज़ाइन दे दिया कि जब हम कलर भरेंगे तो ये बहुत सुंदर दिखेगा। तो ये हुआ मेरा एक डिज़ाइन तैयार। उसके बाद हम पैरों में थोड़ा सा डिज़ाइन बनाएंगे। तो इधर आप देख सकते हैं जैसा पैरों में हम डिज़ाइन बना रहे हैं, बस अंदर दो दो लाइन खींच के एक थोड़ा सा गैप छोड़ रहे हैं बीच में और चेक्स पैटर्न बना रहे हैं। उसी के ऊपर हमने एक हल्का सा डिज़ाइन क्रिएट किया और अब हम थोड़ा सा काम करेंगे उसके बॉडी के अंदर। बाकी मैं हमेशा उधर पेंट थोड़ा सूखने देती हूँ, वापस उधर जाएंगे, लेकिन पहले हम बॉडी पे काम करेंगे। और वो छोटे-छोटे फ्लावर्स जो हमने फूल बनाना सीखा था लास्ट सेशन में, और आपने वो लास्ट सेशन मिस कर दिया है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप जाके वहाँ देख सकते हैं कि अलग-अलग तरीके के फूल और पत्तियाँ कैसे बनाई जाती है Mithila Painting में, क्योंकि वो आगे इस पेंटिंग में भी हमें लगने वाला है। तो आप जाके वो सेशन ज़रूर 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 देखिए, वो hindi और English दोनों में अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। तो ये हमने लगभग डिज़ाइन अंदर पूरा भर दिया वो फूल से, और वही फूल हम थोड़ा सा गर्दन के पास, थोड़ा सा चेहरे के पास भी डाल रहे हैं, फेस के पास। तो ये लगभग हमारा ख़त्म हो गया। और जैसा हमने वो पैर पे रिपीट किया था वो पैटर्न, तो वो हम आगे ऊपर तक पूरा पैर भर देंगे उससे। तो ये आप जैसा देख सकते हैं वैसा हमें हमेशा थोड़ा सा गैप छोड़ना है, फिर वो चेक्स वाला पैटर्न बनाना है और उसके ऊपर फिर से ऐसे डबल लाइन खींच के एक थोड़ा सा सेमी सर्कल जैसा पैटर्न बनाना है, फूल जैसा दिखता है वो, बहुत सुंदर दिखता है जब आप बनाएंगे तो। तो वैसे ही दोनों सारे पैर में ये डिज़ाइन भर देना है। अब हम आएंगे बैकग्राउंड की तरफ। बैकग्राउंड बहुत ज़रूरी है Mithila Painting में। आप अक्सर देखते होंगे कि जो भी Mithila Painting बनता है हर पूरी तरीके से भरा भरा हुआ लगता है, और बैकग्राउंड में हमेशा ज़्यादातर लोग ज्योमेट्रिक पैटर्न यूज़ करते हैं या फिर फूल पत्तियाँ। और ये वाली फूल पत्ती भी मैंने आपको लास्ट सेशन में दिखाया था कैसे करना है आपको, तो कैसे आपको फ्लो में जाना है, कैसे आपको अलग-अलग ट्रिक्स यूज़ कर सकते हैं आप फ्री हैंड sketch का, और कैसे आप झट से अलग-अलग तरीके के डिज़ाइंस बना सकते हैं। तो इसी तरह हमें पहले सबसे पहले शाख बनानी है, चारों तरफ हम भर देंगे इस पैटर्न से ये पूरा जो पेंटिंग हमारा तैयार हुआ है। और ये हम हर तरफ एक फ्लो में बनाना है आपको, काफ़ी आपके हाथ को थोड़ा ढीला छोड़ के एकदम बिल्कुल फ्लो में इसको बनाना है, तो ये ज़्यादा सुंदर दिखता है। अब हम उसी शाख पे अलग-अलग जगह पे फूल बनाएंगे, और ये फूल भी मैंने आपको लास्ट टाइम बनाना सिखाया था। तो ये फूल जो आप बनाएंगे तो थोड़ा सा आपको ध्यान देना है कि थोड़ा सा जब आप फूल हर ब्रांच पे बनाते हैं या हर शाख पे बनाते हैं तो थोड़ा आपको ध्यान देना है कि बहुत ज़्यादा भी एक जगह पे नहीं हो, थोड़ा उसको आप ढंग से एक यहाँ एक यहाँ बनाया है तो थोड़ा दूर पे एक बनाना है, तो ये थोड़ा सा आपको प्लेसमेंट का देखना पड़ेगा कि आप कहाँ पे प्लेस कर रहे हैं। तो वैसे ही जैसा मैंने कहा इसको, इस बैकग्राउंड को हम पूरी तरह से भर देंगे और पत्तों का शेप मैंने काफ़ी सिंपल रखा है तो बिल्कुल आप वो आसानी से बना सकते हैं। और वो आप जैसा लास्ट सेशन में भी सिखाया था, वैसे ही मैंने पत्तों का शेप रखा है, इजी और सिंपल। तो वैसे ही फिर से मैं फूल दिखा रही हूँ कैसे बनाना है, बिल्कुल आसान तरीके से, और पत्ते से भर देना है। तो ऐसा हमारा sketch अंत में दिखना चाहिए। सो, उसके बाद हम रंग का इस्तेमाल करेंगे। तो मैं एक्रेलिक पेंट जैसे black भी यूज़ किया, ये blue भी मैं सारा पेंटिंग में एक्रेलिक पेंट यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने blue से स्टार्ट किया। अब रंग ज़ाहिर है आपका अपना चॉइस हो सकता है, मैं blue इस्तेमाल कर रही हूँ, बट आप चाहें तो जैसा भी रंग चाहें तो भर सकते हैं, आपको जो रंग पसंद हो वो आप भर सकते हैं। पर यहाँ पे मैं आपको एक तरीका बताऊंगी, एक कॉम्बिनेशन जो कि अच्छा दिखता है जब आप पूरा पेंटिंग कंप्लीट करेंगे तो। तो इस तरह से आप blue कलर पूरे बॉडी में भरने वाले हैं हम, और वैसे ही जैसे आपको जो छोटे-छोटे बारीक इतने फूल बनाए हैं हम, थोड़ा सा ध्यान देना है जब हम पेंटिंग कर रहे हैं। चाहे तो आप एक थोड़ा सा पतला सा ब्रश इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि ये बहुत ज़्यादा आपको ध्यान देना पड़ेगा हले, हर एक कोने में जब आप पेंटिंग कर रहे हैं तो। तो धीरे-धीरे हमारे बॉडी में ये लगभग मैंने कलर भर दिया है, हाँ, blue कलर। और अगर आपने एक बार भर दिया और आपको लग रहा है कि नहीं ये बढ़िया नहीं दिख रहा है, थोड़े से पैचेस आए हैं, तो आप उसको सूखने दें और दोबारा कलर से एक बार एक कोट और कर सकते हैं, तो वो पैचेस आपके चले जाएंगे। फिर यही blue कलर जो आपके पैर में जो गैप थे ना, तो वहाँ भी आपको भरना है। और यहाँ वाले ऊपर में गर्दन के पास जो बॉडी का पार्ट है उसमें भी ये blue कलर आपको भर देना है। तो इस तरह से हमारा blue कलर पूंछ में भी आएगा ऑफ कोर्स, क्योंकि गाय का रंग blue हमने यहाँ रखा है, तो ये पूंछ में भी आएगा। तो वैसे ही हमारा blue कलर भर गया। अब हम दूसरा कलर जो इस्तेमाल करने वाले हैं वो लाल है, रेड है। और रेड हम बीच के पैटर्न में और वो फ्लावर जो हमने बनाया, फूल जो बनाया पीछे की तरफ, उस पर यूज़ करेंगे। और ये जो सारे बैकग्राउंड में हमने फूल बनाए थे ना छोटे-छोटे, वो जो कि अभी थोड़ा दिखना मुश्किल है, पर एक बार हम कलर भर देंगे तो वो ज़रूर बहुत निखर कर बाहर आएगा, तो उसमें भरना है। और फेस में जो मुंह के पास का पोर्शन है उसमें ऊपर में सिर्फ जो बड़ा सी हमने बनाया था वहाँ, और वही रेड हम बॉर्डर में भी इस्तेमाल करेंगे। तो सारे बॉर्डर में भी हम रेड कलर भर देंगे। सिर्फ आपको याद रखना है कि जो स्क्वायर्स बन रहे हैं चारों बॉर्डर के, उसमें नहीं भरेंगे, उसमें हम दूसरा कलर भरेंगे। तो वो मैं अभी आपको दिखाने वाली हूँ। तो पीला रंग, अब ने, नेक्स्ट कलर है हमारा yellow. उसके लिए हम यहाँ जो सेमी सर्कल पैटर्न वाला था पहले उसमें भरेंगे, और वही पीला रंग हम क्या करने वाले हैं, यहाँ जो जितने भी फूल बनाए थे बैकग्राउंड में उसके बीच में भरेंगे। और वही पीला रंग जो मैंने आपको बोला था, वो स्क्वायर जो बन रहा है बॉर्डर में, उसमें छोड़ देंगे। वहाँ पे हम पीला रंग भरने वाले हैं, उसमें रेड नहीं बल्कि पीला रंग भरने वाले हैं। तो इस तरह से हमारा पीला रंग भी ख़त्म हुआ। उसके बाद हमारा कलर आता है हरा, जो कि बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट कलर है, बढ़िया सा हरा कलर है। और जब हम ये पूरा भर देंगे तब ये पेंटिंग आप देखना कितना निखर कर आता है बाहर। और आप यहाँ पे गौर कीजिएगा, जो हरा कलर मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, मैं सिर्फ उन पत्तों में भर रही हूँ जो शाख पे लगे हुए हैं। जो कुछ कुछ पत्ते मैंने बीच में क्रिएट किए हैं, जो मैंने, वो आप देखोगे मैं, मैं उसमें नहीं भर रही हूँ, क्योंकि वो ऐसे लग रहा है कि पत्ते गिरे हुए हैं, वो वो पत्ते शाख से गिरे हैं, थोड़े सूख गए हैं, उसमें हम एक पैटर्न क्रिएट करेंगे जैसे एक लुक के लिए। तो ये आपको ध्यान रखना है कि सिर्फ उन पत्तों में रंग भरें जो शाख पे लगे हुए हैं। तो बीच-बीच में आप देखोगे कि मैंने यहाँ पे पत्ते कुछ-कुछ छोड़ दिए हैं, क्योंकि वो शाख से अलग होके टूट के गिरे हुए हैं, तो उसमें हम कुछ पैटर्न भरने वाले हैं। तो ये हमारा धीरे-धीरे हम पत्तों में हरा रंग भरते चलेंगे और जब हम रंग भर देंगे पूरी तरह से कवर कर देना है ये हरा कलर पत्तों में, तो ऐसे हमारा पेंटिंग दिखने वाला है। काफ़ी उभर के आया है जब ये बैकग्राउंड तैयार हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, जो पत्तियां हमने छोड़ दी है उसमें या तो हम ये एक्रेलिक पेंट फिर से Nib को डुबाकर उसको भर सकते हैं, ऐसे हल्के फाइन लाइंस भर सकते हैं, या फिर हम एक रोटरिंग पेन का इस्तेमाल कर सकते हैं, फाइन लाइनर का इस्तेमाल कर सकते हैं। पॉइंट फाइव एम एम का है ये, इससे काफ़ी फाइन लाइंस आते हैं। तो ये आपका अपना चॉइस है, आप चाहे जैसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पर मैं कहूँगी कि ज़्यादा बेहतर तरीका, जो ऑथेंटिक तरीका है, वो Nib को डुबा कर करने का है, उसका अलग ही लुक आता है। या फिर आप अगर इस पेन के साथ कंफर्टेबल हैं तो आप इस पेन को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये ऐसा दिखने वाला है। एक बार वो पूरा पूरी तरीके से आप हल्के से फाइन लाइन से भर देंगे तो ये एक अलग सा लुक क्रिएट हो रहा है। आप चाहें तो उसमें हरा रंग भी भर सकते हैं, ये आपका अपना चॉइस है। उसमें जो हमने फेस में थोड़ा सा जगह नीचे छोड़ा था उसमें भी हल्का सा हम ये फाइन लाइन करेंगे, क्योंकि ये फाइन लाइन बहुत ही यूनिक तरीका है Madhubani Painting में, काफ़ी कचनी में ये इस्तेमाल होता है, कचनी का तरीका है ये। तो इसीलिए ये मैं थोड़ा सा कर रही हूँ ताकि वो हल्का सा ये पूरा लुक क्रिएट हो जब ये हमारा पेंटिंग बन के तैयार हो। तो बस हमारा पेंटिंग बिल्कुल ऑलमोस्ट तैयार है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए आपको कैसा लगा ये। और इस वीडियो को ज़रूर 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 लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हर हमेशा नोटिफिकेशन मिलता रहे। और जल्दी मैं हाजिर होंगी नेक्स्ट सेशन के साथ, जिसमें हम कुछ नया बनाना सीखेंगे और बहुत ही आसान ट्रिक्स सीखेंगे अगले सेशन में। सो फिर से मिलेंगे हम अगले शुक्रवार। Bye, see you again.